हेलो फ्रेंट्स जै मातादी मेरा नाम है सुनीता और मैं स्वागत करती हूँ मेरे चैनल सुनीता अज लाइफस्टेल में तो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं मोनी एकादशी व्रत के महत्व और पूजनवीदी के बारे में सबसे पहले फ्रेंट्स अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल भीना भूले जिससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो के शुरू करते हैं मोहनी एकादशी व्रत इस साल 2019 में 15 मई 2019 दिन बुदुवार को रखा जाएगा मोहनी एकादशी व्रत मोह भंदन तथा पापों से मुक्ति दिलाता है सीता माता की खोज के दौरान भगवान राम ने तथा महाबारत काल में युदिश्र ने मोहनी पालन करना चाहिए एकादशी के दिन भ्रह्म मूरत यानि सुबा उठकर तिल का लेप लगाना चाहिए या फिर तिल मिले जल से स्नान करना चाहिए स्नान के बाद लाल वस्तरों से सजे कलश की स्थापना करके पूजा की जाती है इसके बाद भगवान विश्नु तथा प्रभाव से सभी प्रकार के पाप तथा दुख मिट जाते हैं इसलिए मोनियकादशी व्रत बड़ा ही प्रभावशाली माना जाता है तो फ्रेंट्स ये थी जानकारी मोनियकादशी व्रत विधी के बारे में अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक औ धन्यवाद जैमाता दी